हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? soundwave production चैनल पर आपका तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों मैं आ चुका हूं एक नई वीडियो के साथ और आज हम बात करेंगे कि हम सी टी के आठ सौ सत्तर इन या उसके जैसे किसी भी middi कीबोर्ड को अपने लैपटॉप या पीसी में कैसे कनेक्ट करेंगे। दोस्तों ये वीडियो मैंने पहले भी डाल रखी है, लेकिन थोड़ा सा उसमें मैंने पूरा ढंग से अच्छे से नहीं समझाया था, तो मैं आज ये पूरी वीडियो में पूरी चीज़ें कवर करूंगा, कैसे हमको क्या करना है। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। और जो ये डिस्प्ले हो रहा है, this driver can perform faster USB two point zero, ठीक है, तो ये आपको मैसेज शो हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है ऑप्शंस में। ऑप्शंस में जाने के बाद आपको जाना है middi सेटिंग में। middi सेटिंग में जैसे ही आप अपने केसीओ या कोई सा भी middi कीबोर्ड को आप अटैच करेंगे तो वो यहाँ थर्ड नंबर पर इस तरह से शो हो जाएगा। अगर दोस्तों यहाँ पर ये शो नहीं होता है तो आपका या तो middi केबल ख़राब है या आपके कीबोर्ड में या middi में कोई प्रॉब्लम है। ठीक है दोस्तों, तो ये यहाँ शो होना ज़रूरी है। यहाँ पर शो होने के बाद ये ऑटोमेटिक इसको डिटेक्ट कर लेता है कि भाई आपका केसीओ यूएसबी middi है या जो भी आप नेक्टर वेक्टर जो भी आप यूज़ कर रहे हैं वो है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको करना है इस पर सेलेक्ट, जैसे ये नीला हो गया। उसके बाद आपको आना है यहाँ इनपुट। इनपुट में आपको यूएसबी middi दिख रहा है, जेनरिक जेनरिक कंट्रोलर, ठीक है, इसको जेनरिक कंट्रोलर ही रहने दें। उसके बाद यहाँ पर आपको ये इनेबल लिखा हुआ है, इसको आपको यहाँ पर टिक करना है। जैसे आप इसको टिक करेंगे तो middi आपकी कनेक्ट हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको ये नीचे दो ऑप्शन दिख रहे हैं, वेलोसिटी रिलीज़। तो चाहें तो आप इसकी वेलोसिटी को, जैसे कि हम टच रिस्पॉन्स की बात करते हैं, जैसे हम आ, आ, उसकी पियानो की या केसियो की जो कीज़ है उन पे जो टच वाइब्रेशन है या टच रिस्पॉन्स है उनके अकॉर्डिंग रखना चाहते हैं तो इन दोनों को ऐसे कैसे रहने देंगे। अगर हमें सिंपल चाहिए तो इसको नन नन कर देंगे दोनों को। तो ये हमें नॉर्मल एक जो हमें आवाज़ कम ज़्यादा करते हैं प्रेशर के साथ वो नहीं होने देगा। ठीक है दोस्तों, तो फिर इसको चाहे तो आप ये रखें या चाहे तो ये रखें। मैं हमेशा इसको इसमें रखता हूँ ताकि ह्यूमन फील बनी रहे। तो आइए चेक करते हैं एक बार। अभी मैंने इसको कीबोर्ड में अपने लैपटॉप में लगाया हुआ है। तो जैसे कि मेरा ये banjo का पेज है या फ्लूट का पेज, फ्लूट का पेज देख लेते हैं। तो आइए देखते हैं। तो ये कीबोर्ड आपको इस तरह से अटैच करना है। इसमें कोई ड्राइवर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, आपको एक्स्ट्रा ड्राइवर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको बस यहाँ पर ये मैसेज देख लेना है, दिस परफॉर्मेंस फास्टर वाला U S B two point zero. अगर आपका यू एस बी, अगर आपका U S B three point zero है तो ये थोड़ा फास्टली काम करेगा। जैसे कि हमें इश्यूज़ आते हैं, हम इसमें कीज़ दबाते हैं, वो एक सेकेंड बासठ मिली सेकेंड बाद इस तरह से डिले आता है। बहुत ही आ, हमारा साउंड सिस्टम अच्छा नहीं चलता। तो उस तरह से हमें जो इशू आते हैं उसको हम ठीक कैसे करते हैं ये मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। तो देखते रहें soundwave production Kota. Thank you very much. अगर आपको फिर भी कोई म्यूज़िक से रिलेटेड या एफ एल स्टूडियो से रिलेटेड या किसी भी चीज़ से म्यूज़िक के मामले में कोई भी दिक्कत है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उसको जल्दी सोल्व करूंगा। तो और भी प्लगइन और भी वी एस टीज़ और भी अच्छी अच्छी टोन्स मैं आपके लिए लाता रहूँगा। चैनल को एक बार लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।